ਚੋਣ commission ਨੇ Haryana ਅਤੇ Maharashtra vidhan sabha ਚੋਣਾਂ ਦੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦੋਵੇਂ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੋਟਾਂ 15 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤੇ ਨਤੀਜੇ 19 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਐਲਾਨੇ ਜਾਣਗੇ। ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਐਲਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਵਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਚੋਣ ਜ਼ਾਬਤਾ ਲਾਗੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਚੋਣਾਂ ਦੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ ਦਾ ਵੇਰਵਾ ਦਿੰਦਿਆਂ ਮੁੱਖ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਵੀ ਐਸ ਸੰਪਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ 20 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਉਸੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਨਾਮਜ਼ਦਗੀ ਕਾਗਜ਼ ਭਰਨ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। Haryana ਅਤੇ Maharashtra ਵਿੱਚ ਕਾਗਜ਼ ਦਾਖਲ ਕਰਨ ਦੀ ਅੰਤਿਮ ਤਰੀਕ 27 ਸਤੰਬਰ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਮੀਦਵਾਰ 1 ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਵਾਪਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। 90 ਮੈਂਬਰੀ Haryana vidhan sabha ਦਾ ਕਾਰਜਕਾਲ 27 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਦਕਿ 288 ਮੈਂਬਰੀ Maharashtra vidhan sabha ਦੀ ਮਿਆਦ 8 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। Haryana ਵਿੱਚ 16244 ਅਤੇ Maharashtra ਵਿੱਚ 90403 ਪੋਲਿੰਗ ਦੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਬਣਾਏ ਗਏ ਨੇ। Haryana ਦੇ ਮੁੱਖ ਚੋਣ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸ਼੍ਰੀਕਾਂਤ ਵਾਲਗਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 1 ਕਰੋੜ 62 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੋਟਰ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਨਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 87 ਲੱਖ 78,288 ਮਰਦ ਅਤੇ 74 ਲੱਖ 81,851 ਔਰਤ ਵੋਟਰਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਵਾਲਗਦ ਅਨੁਸਾਰ 90 ਸੀਟਾਂ 'ਚੋਂ 17 ਅਨੁਸੂਚਿਤ ਜਾਤਾਂ ਲਈ ਰਾਖਵੀਆਂ ਨੇ।
Date of poll will be on 15th October, which is Wednesday. Uh, yeah, yeah, for both. It's only one day poll in both the states.
This is for Haryana and Maharashtra एक दिन का पोल है।
Yeah, one day. Haryana and Maharashtra. Yes.
एक दिन का polling that is on fifteenth of October.
On the 15th of October. And counting on 19th October.
Counting है उन्नीस तारीख को, उन्नीस तारीख को अक्टूबर।
Only Yeah, yeah, before Diwali.
ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਅਤੇ ਇਨੈਲੋ ਦਾ।
कांग्रेस की पूरी तैयारी है और जो माहौल है आज प्रदेश में, जिस प्रकार से हर वर्ग का समर्थन मिल रहा है, हमने जैसे पूरे Haryana में गए, मैं और अध्यक्ष जी सब पूरे Haryana में हम मीटिंग भी करके आए और पैंसठ के करीब हमने जनसभाएं की हैं और जिस प्रकार से जन समर्थन मिल रहा है हमारे को, उसके आधार पर मैं कह सकता हूं कि Haryana में तीसरी बार कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है। लोगों ने मन बना लिया है और क्योंकि वो जो 10 साल कांग्रेस पार्टी की सरकार रही, कार्य कर रही है Haryana में, हर वर्ग इससे संतुष्ट है और जो Haryana ने विकास किया है पिछले 10 साल में, ये मतलब पिछले 60 साल में इतना विकास नहीं हुआ जितना पिछले 10 साल में हुआ है। तो तीसरी बार भी कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
election commission का सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि पिछले एक महीने से लगातार कम से कम Haryana के लोग और मैं समझता हूँ कांग्रेस पार्टी इंतजार कर रही थी उस दिन का जिस दिन हम एक बार फिर चुनावी समर में उतरेंगे। आज उसकी औपचारिक घोषणा हुई है। संगठन पूरी तरीके से मुस्तैद है। पार्टी में तो कोई गुटबाजी नहीं है, पूरी तरीके से पार्टी एकजुट है और मैं समझता हूं कि सबकी शक्ति को सही दिशा में चैनलाइज करते हुए हर हमारे नेता का भी सम्मान होगा, हर कार्यकर्ता का सम्मान होगा और उनके माध्यम से हम संगठन को और पार्टी को सोनिया जी और राहुल जी के नेतृत्व में एक बार फिर प्रदेश की जनता के माध्यम से ये तोहफा दें।
हम स्वागत करते हैं इस बात का कि election commission ने डेट डिसाइड कर दी। बहुत समय हमारे मुख्यमंत्री को इस दौरान मिला कि उन्होंने election की डेट ना डिसाइड होने की वजह से अनेक ऐसे फैसले किए जिनका कोई मतलब और महत्व नहीं था। केवल मात्र चुनाव में कैसे लाभ लिया जा सके, कैसे लोगों को लुभावने नारे दिए जा सके, कैसे लोगों को लालच दे करके उनका वोट लिया जा सके, ये सारी चीजें पिछले दिनों में करी। लेकिन अभी भी डेट डिसाइड होगी। हम तो इसके लिए election commission के आभारी हैं ताकि कल को और इस तरह के कोई फैसले कम से कम ये वो सरकार जो अल्पमत में थी, जिसने पांच वर्ष अल्पमत में रहते हुए निकाले, आज उनके ऊपर एक बंदिश लगी कि वो कोई भी ऐसा फैसला ना ले जिससे Haryana प्रदेश का नुकसान।
हाँ देखिए, election में ड्यू समय पे चुनाव हो रहा है और स्वाभाविक रूप से दोनों जगह हमारी सरकारें हैं। Haryana में पूर्ण रूप से हमारी सरकार है और Maharashtra में एनसीपी के साथ पंद्रह सालों से लगभग हम हम लोग सत्ता में हैं और साथ काम कर रहे हैं। Maharashtra के भी सभी वर्ग के लोगों के लिए काम किया है। Haryana में तो ऐसा काम हुआ है जिसकी मिसाल पिछले दिनों मिलना मुश्किल है। तो स्वाभाविक रूप से चुनाव हो रहा है और लोकसभा चुनाव से आप लोग कभी कभी तुलना करते हैं तो हम लोग क्या कहेंगे, नरेंद्र मोदी जी खुद भी Maharashtra गए, अमित शाह जी Maharashtra गए थे, उन्होंने कह दिया, वहीं स्वीकार किया Maharashtra में ही कि नरेंद्र मोदी जी के नाम की जो हवा थी वो हवा खत्म हो गई।
ਉਧਰ ਤਰੀਕਾਂ ਦੇ ਐਲਾਨ ਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ।
बहुत प्रतीक्षा थी। Haryana का हर वासी उत्साहित है, इसी तिथि की प्रतीक्षा थी और हमने Haryana के चुनाव की हर एंगल से पूरी तैयारी कर रखी है। Haryana का वातावरण पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष का वातावरण बना हुआ है।
बदलाव की आंधी चल रही है। चुनाव के लिए तीनों पहलू पर हमने पूरी तैयारी की है। निश्चित रूप से स्पष्ट बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार Haryana के अंदर बनाएंगे। दुनिया की कोई ताकत इसे रोक नहीं सकती।
हम बनेगी और हम उसी लक्ष्य को लेकर चले हैं। हमें विश्वास है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व पर जिस प्रकार सारे देश ने विश्वास व्यक्त किया, उसी प्रकार Haryana की जनता भी उनके नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनवाएगी। Haryana में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में ही हम चुनाव लड़ेंगे और हमारे वहाँ पर काफ़ी नेता हैं, वो सब मिलकर सामूहिक रूप से और सामूहिक नेतृत्व चुनाव लड़ेगा। इसलिए फेस हमारा नरेंद्र मोदी जी का ही रहेगा, भारतीय जनता पार्टी के कमल के फूल का रहेगा और जनता को विश्वास भारतीय जनता पार्टी पर।
देखिए, चुनाव की घोषणा हो गई है और निश्चित रूप से जो आपने पहले कहा कि उनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। आपने अभी लोकसभा के चुनाव में हम अट्ठावन सीटों पर आगे थे, हमें टारगेट मिल गया है अट्ठावन प्लस वन करना है हमको, क्योंकि हमें हमारे नेता ने टारगेट दिया है। अब ये काम आगे हमें पूरा करना है और इस बात का द्योतक है कि आज भी एक बहुत बड़ी ज्वाइनिंग यहाँ हुई है।
Haryana प्रदेश की चुनाव के महाभारत का आज युद्ध की रणभेरी बज गई है। आज रणभूमि में बिगुल बज गया है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, सेनापति और सेनाएं मैदान के अंदर मजबूती से डटी हैं, खड़ी हैं। अन्य सभी पार्टियों के लोग मैदान छोड़ छोड़कर भाग रहे हैं और इधर और उधर भाग रहे हैं। कांग्रेस पार्टी तो चुनाव के शुरू होने से पहले ही लोकसभा चुनाव में हार चुकी थी और उस विधानसभा चुनाव से पहले हार मान चुकी है। Haryana प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी Haryana की पौने तीन करोड़ जनता के आशीर्वाद से दो तिहाई बहुमत से सरकार बनाने वाली है।
ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।